अहले दोस्तो तो आपधी दुस्तो हम आई हुए हैं बधे Vorsनátch मंदिर जैसे कि आथ देख सकते हैं ऑर अभी हम मेन मंदिर पर नहीं है और जहां पर हैं अभी यहां पर यहां पर पीछे लोग असनान करते हैं यहां पर तो दूस्तो आप चलते हैं मैं आपको दिखाऊंगा में मन्हीन बडशनांत का जो काफी फेमस हैं और महा पर काफी दूर दूर से आता हैं इस मंदर का दर्शन करने के लिए और हैं जो मंदिर अब बश्टी में ही पड़ता है था संक्र जी का मंदिर्य है उस में मंदिर से लोग आते हैं इसh manń का दर्सन करने तो तो मैं आपको बै केमीरे से दिखाता हूँ इस मंदिर का खुबज़ती इसके अंदर क्या क्या चलते हैं देखते हैं तो आफ इस videos को पुरा देखते रहें तो दोस्ते जैसा की देख सकते हैं कि मैं मंदिर के सामने खड़ा हूँ तो दोस्ते चलते हैं अंदर दोसन करते हैं और दिखाते हैं आप लोगों को इस मंदिर के अंदर के बारे में कर दोस्ते हैं कि इस मंदिर के बारे में जन कर लेते हैं तो बाबा यह बता है कि इस मंदिर पर कितना वीर होता है तो यह बाब बता रहे हैं कि दोस्तों इस मंदिर पर काफी वीर होता है और यह बाब कि यहां पर कहां कहां से दर्सन करने इस मंदिर के आते हैं बाब बता रहे हैं कि दोस्तों यहां पर आयोध्या बस्ती फैजाबाद और लखनोग और मुझा बहुत दूर दूर से लोग आते हैं दर्सन करने और बाब बताईए इस मंदिर के बारे बताईए कि यह मंदिर जब इस्थापना कैसा हुआ इसके बार नफ्रस होता है बाब बता रहे हैं कि दोस्तों यहां पर संकर जी परगट हुए थे जिससे लेकर यह मंदिर काफी और तेज मतलब जिससे काफी परशिद हुआ और इसी को लेकर यहां पर काफी दूर दूर से लोग इस मंदिर को दर्सन करने आते हैं कि मुझे यहां पर घुमा रहे हैं तो राजन बोले थोड़ा बहुत तो गाइस में मेरे भाई के यूट्यूब चैनल ही से आप ज़्यादा लाइक करें कॉमेंट करें और सब्सक्राइब ही करें सिए अधर मेरे भाई को आप सपोर्ट करें यह भाई मेरे करें यहां बीजा रहा हूं राजन भाई मेरे साथ ही है तो राजन भाई इसके लिए सुक्रिया दोस्त मेरे कोई बात नहीं हो रहे हैं तो इतलो और आगे मंदिर भूंते हैं और इस मंदिर के बारे में लोगों को दिखाते हैं कि दोस्तों मैं आप लोगों को इस मंदिर की खुबसूरती को मैं आप लोगों को डिखा रहा हूं जैसे कि देख सकते हैं जोस्तों मंदिर काफी खुबसूरत दिख रहा है कि पीछे देख सकते हैं कि यह मंदिर के बगल में दुकाने लगती हैं तो मैं आपको यहां का दुकान जो है मैं आपको बैए केमरे से दिखा रहा हूं यहां पर काफी अच्छे सामान भी मिलते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर पीछे दुकान भी लगा है झाल झाल